सो अपना आज दा लेक्चर आपा स्टार्ट करने लगे हैं क्वेस्चन 3 तो फ्रॉम एक्साइज 8.1 आफ ट्रिग्नोमेट्री बट एस तो पहला तुसी एस तो पहला वाली वीडियो जिस दे विच मैं बेसिक्स नो फुल डिटेल दे विच करवाया सी उस नो चंगी तरिके जुरूर देख लिए हूँ उस दे विच आपा एक्साइज 8.1 दे दो क्वेशन भी कीते सी के उस तो बिना तो अनो अग्गे बिल्कल भी समझ नहीं होना सो प्लीज उस नो चंगी तरिके देख लिए हूँ मैं उस दा लिंक एजड़ा डिस्क्रिप्शन दे विच अल्रेडी दे रखे है सो बचे अपा थर्ड क्वेशन नो स्टार्ट कर दे हैं बट उस तो पहला थोड़ा जा इनना नो रीकेब कर लो साइन एक्स कौन सी, कॉस एक्स कौन सी, P अपान एच, B अपान एच वो सारी अंगला लो भई, सो अपने कुले एक क्वेशन दे विच कीक है केंदे साइन ए दी वैल्यू देती हुई है जी 3 अपान 4 ता नाल दी नाल पहलां ता ट्रेंगल बनाएगे ट्रेंगल तो बनाता गाली नहीं बाननी, लो भई, सो मैं इथे ट्रेंगल बना रहे हैं देखो दिया आपने कुले बना लेया जी अपा एक राइट अंगल ट्रेंगल इथे मैं एंगल A बना लेया, आ एंगल B बना लेया, राइट अंगल ट्रेंगल है low way, shade की तापा ता जाद होना है मैं बोले आ सी used angle दे सामनी हमेशा कौन होंदा है perpendicular, फिर आ होगे आपने कोले base ते आ होगे आपने कोले hypotenuse clear है, सो बच्चे आपा find out कारने कौसे and tanning, दो पार्ट है सो बहुत सौक है, सब तो पहला आपा देख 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 देखें हैं भी अपनू sine A दी वैल्यू दिती होई है, आपने 3 by 4 ठीक है सो sine होंदा की है, sine होंदा आपने कोले perpendicular अपन hypotenuse, ता बलकुल सौका question है यार, ये अपने कोले perpendicular अपन hypotenuse होंदा है, ते 9th क्लास भी अपा रेशो वाले क्वेस्टनाच कंपेर कर देंदे सी, ता देखो कंपेर करके, तो आडे कोले P दी वैल्यू की आजोगी देखो एक वारी, P दी वैल्यू अपने कोले आजोगी, 3 दे नाल कोई भी मल्टीपल लेडो, K लेडो X लेडो, सो मैं एक दी लेख देना 3 X लो भी, अब P दी वैल्यू आगी कंपेर करके, सेम H दी वैल्यू H दी वैल्यू की आजोगी सो बेटे, H दी वैल्यू आजोगी 4 X जाँ 4 K प्लीज कोई भी जाना ना, इथे कला 3 ते 4 ना लेओ क्योंकि कोई ना कोई मल्टी पलता उना दा हो गई, अधर्वाइस गल्थ हो जोगा सो बेटे, होन अपना सेकिंड काम जो मैं बेसिक्स विच भी बोल्या सी भी एक ट्रेंगल दिया दो साइड ना देतिया होन या तीजी साइड नाल दी नाल काड़लो तीसरे साइड केड़ी है नी क्योंकि आट आपढ़न देता होया 4X आपढ़न देता होया 3X तब बेस है नी पहला हम बेस कदिये рад लोबाई, शेति दने पाइथाओ आज़े लवा देओ ताम जो आपाझ बेस कदिये तो आपने कोले की हों दी है h square is equals to p square plus b square, so h square दी value आपने को लिए 4x दा square, p square, 3x दा square and b square आपने को लिए only, so ए बान जुगा जी 16x square minus 9x square is equals to b square, आता शेती दिने नाल दी नाल कौपी स्थे कर दे हो, so बेटे आपने को लिए b square दी value आगी 7x square, so बेटे जड़ा b है अपने को लिए square उधर जाके root हो जुगा, so ए बान जुगा 7x square, कई बच्चे इत्थे ना एक गल्त ही कर देंदे है, सिद्धा square नल square कट देंदे है, टोटल ही गल्त, क्योंकि 7 दे उपर ता square ही है नी, कले x दे उपर है, so इथो की हुगा, आज square देना रूट कट्या जाओगा, बट 7 दे उपर रूट रह जुगा, so b the value की बनी, root 7x, पहली गल्त ही बिटे तुसी a इत्थे नहीं करनी, ठीक है, so b the value की नहीं आगी अपने को ले, root 7x, लोबी, हो क्या question, देखू, कटना की सी आपा, cos a, लोजी मैं इत्थे लेख देना है, cos a, cos आपने को ले हुंदा की है, थोड़ा या basics देख देया, base upon hypotenuse, base के नहीं हुने कट के हटे हैं यार, so base upon hypotenuse, base के नहीं आपना, root 7x, लोजी, and hypotenuse के नहीं आपने को ले, 4x, हो गया, यार question, x ना, x गया, answer अपने को ले के नहीं आगया, root 7 upon 4, यह आगया जी, अपने first part दा answer, second आपकटने 10a, 10 भी आपनों, easily कर देंगे, so मैं इती लेख देना 10a, so पेटे 10 होंदा की है, देखोते हैं आप, perpendicular upon base, लोजी, perpendicular के नहीं है, बोलोंगे, perpendicular सिखा जी, 3x, so लेख लिया, and base अपने को ले के नहीं है, base होने कट दिया सी, root 7x, so answer के नहीं हुगा, x नाल x कट आगया, किया हुगा, 3 upon root 7, यह आगया जी, अपने second part दांसर, तुसी चाहूं ता इतो, rationalize करके भी लेक्साग दियूं, otherwise आपने दोनों आपसर आगया, so next आपने को लेख फोर्थ question गिवन है, ता बिल्कुल सेम तरहां दा question है, जे में आपा पहलां कीता है, आपनों नहीं देता रजे, 15 टाइम्स कोटे इस एकल्स तू 8, and find out करना आपा एक साइन है, एक सी केंट है, पहला कम तो मैं बार बार कहना है, भी ट्रेंगल बनालेया करू, जदू आपा ट्रेंगल बनालेया, उद्दू बाद दूसरा कम की हुंद है, दूसरा कम भी साइड़ाम पूरियां कर लो, दोई कम हमें, लोबे, आ ए दा नाम देता, इस नूँ बी दा नाम देता, इस नूँ सी दा, लोबेटे, आ राइट अंगल ट्रेंगल हुंद है, ते एस नूँ अपा ए नू क्यों हाइलाइट कर रहे हैं, विकाज, यूजड एंगल केड़ा अपना ए, देखो त्यान ना, ठीक है, तो ए दे सामनी आलाई काऊन हुगा अपना, परपेंडिकुलर, जादर हुन है, वी यूजड एंगल दे सामनी परपेंडिकुलर हुनद है, आ काऊन है, बेस, आ काऊन है, हाइपोटनियूस, एनी गल कर्म तो बाद, आएंग दसो भी जड़ा 15 है, एहे 8 दे नीचे आ जूगा, हाँ जा ना, सो बेटे मेरी कुले, कौट ए दी वैल्यू की नहीं बन जूगी, कौट ए दी वैल्यू बन जूगी, 8 अपॉन 15, यहीं बन जूगी, जो तो 15 नीचे आ गया, सो बेटे हुन बलकल सेम काम, कौट देखो अपने कुले हुनदा की है, बेस अपॉन पर्पेंडिकुलर, सो मैं इस नूँ लेख देना है, यह हुनदा अपने कुले, बेस अपॉन पर्पेंडिकुलर, ते कंपेर कर दे हैं, कंपेरिंग विले चेक करो, बेस के ना जूगा, सो बिटे अपने कुले बेस आ जुगा 8X मल्टीपल दी फॉर्म ची लिखना ना पिछले questions भी करके आ है या सेम अपने कुले perpendicular के न आ जुगा 15X सो मेरे कुले perpendicular भी आ गया बेस भी आ गया है इननों आपा highlight करके रख देने है लो भई सो होना अपने कुले आता हैगा 15X ते हाइपावड निउस सोरी बेस आपने कुले हैगा 8X हाइपावड निउस आपा कड़ना है ते किमें कड़ाँगी पाइथाओगरस लगा के सो पहला काम आपा पाइथाओगरस लगो नहीं है मैं इते लेख देना by Pythagoras, आपने को ले की आउगा, सो बेटे, h square is equals to, p square plus b square, h आपने को ले नहीं हेगा, so that's why p square दी value पार देंपा कि नहीं आउगी, 15x दा square, base आपने को ले 8x दा square, लो बहीं, ये बन गया आपने को ले, पहले राता बन गया 225x square, अगला बन गया आपने को ले, 64x square, इता सारे नूँ ओंदा ही है, मेरे तो पहला काड के पास से रख देंगरो, h square दी value आगी, 289x square, so बेटे, तो नूँ पता ही है भी आ square उदर जाके root होगा, and 289 दा आपने को ले root की हुंदा है, 17, so h दी value आपने को ले आ जूगी, 17x, ठीक है, लोब भी, हाई pot news भी आपने को ले आ गया किनना, 17x, हुन करो गाल भी की कोश कड़ना है, sign a कड़ना सर, कर देने, एक skint दी गाला मिला था, sign a, so बेटे, हुंदा की है, sign p upon h, so p तो आपने को ले हैगा, yes sir, p किनना है जी, p आपने को ले हैगा, 15x, h किनना है, हुने कड़ किया है है, 17x, so बेटे, x ना, x कट्या गया, answer किनना आया, 15 upon 17, यह आया जी, अपने first part दा answer, second आपनों के है, केंदा secant a कर दो, यह भी कर देने हैं, एक कमेंट दी गाल भी नहीं, secant a, so बेटे, हुन्दा काउन है, secant h upon b, so मैं इत लिखे देना है, hypotenuse upon base, hypotenuse किनने 17x, base किनने 8x, x ना, x कट्या गया, बचया की 17 upon 8, so यह आया अपने second part दा answer, so next आपने को यह fifth question है, आपनों केहा गया है, given secant and 80 बचे angle चेक करोते आनाल की लिखे होया ना ने, यह लिखे होया जी, theta, so मैं पहला थीटा पर यह दास देया, तो अनूं की चीज़ है, तो कोई खास गाल नहीं है कि, जिमें अपना theta नों तो पहला इदान लेख देया है, यह है जी अपना theta, लो बई, जिमें तो अनूं ऐस ट्रेंगल देविच, एंगल x नज़र आ रहे है, उमें x दे जगाते theta लिखे होगा, तो बिल्कुल भी नवी चीज़े नहीं है कि, आपां की है, इनना दी भी एक कापा simple ABC पाड़ देया, उमें इनना दी एक ABC है, theta होगया, आई एक सुनवा होगा, गे जागे phi आ होगा, ठीक है, इनना दी एक ABC, alpha, beta, gamma, इनना बारे तुसी पड़या भी होया, इनना दी, आपां दी एक पहला की करना, एक triangle ड्रॉ करना, तो triangle दे वेच, फिर गाल करांगे भी आपा कटना की कोशा, triangle दे वेच रजे अपने कुले, आप B हो गया, आप में शापा A ही कहा रहे हैं, इस नूँ C, लोबे, आप B अपने कुले right angle ट्रेंगल होंदा है थी, एड़ एस एंगल नूँ अपा highlight कार देने है, वैसे आपनू highlight कारनी होना ने कोश नहीं कहा, क्योंकि angle ही उनना ने theta दे रख्या है, पर अपने एस नूँ कहा दे आँगे भी अहाँ एंगल है अपना theta, जिमें एक थे एस नूँ X कही बैठे है, लोबे, सो theta दे समने अपना कौन होगा सर, perpendicular होगा जी, आकाउन होगा फिर base, एंड आकाउन होगा hypotenuse, हुण आपा पढ़ दे हैं questions की कुछ करना है, वो कहना second theta तो हम देता होया, calculate all other ratios, all other trigonometric ratios आपा कडनी है, तब बहुत सोख है, पहला ताएंद दसो भी किनिया हों दिगे, यह निया सर्शी, second दे रख्या है, आपा कडनी है, sin theta बारे, दूसरी आपा कड़ी कडनी है, cos theta बारे, तीसरी कड़ी कडनी है, ten theta, चोथी कड़ी कडनी है, cot theta, पंजमी कड़ी कडनी है, second theta, आपी, चलो एनवी लेखी दे वे यहार बिच्चे, and last कड़ी हंदी है, cos second theta, अपना serial नहीं टोटना जाईदा, serial यह नहीं रोगा, ता अपना बहुत सौखी जी गल है, तुसी की करने, pythogors लाके, पहला ता सारियां साइडां कड़ो, after that हो थे पर ही चलांगे, लो भई, सो अपना दित्ता की होया, पहला ता सीकेंट हुंदा काउन आपने कोड़े, h upon b, सो बिटे आप आपनों दित्ता होया, h upon b, सो मैं इत्थे compare कर दे है, h दी value की नहीं आगी, दस होंगे 13x, सो मैं डिरेक्ट इच्छी लेख देनने, h की नहीं आपने कोड़े 13x, and base की नहीं 12x, तीसरी साइड केड़ी काटल गिया अपना, p कर देने है, लो भी, by pythagors, वैसे ता सारे नुपता ही है, 5 आप गी, है न, triplet अटी हुंदा है ना दा, सो बिटे h square is equals to, p square plus b square, ता मेरे कोड़े h दी value है गिया, 13x दा square, p नहीं पता, b पता अपनू 12x दा square, सो ए बान गया अपने को लिए 169x square, minus 144x square, is equals to p square, सो बिटे p square दी value आगी जी, अपने को लिए 25x square, सो बिटे p दी value अपने को लिए की निवान जोगी, 5x, लो भी, सो p भी आगया किना आगया अपने को लिए 5x, ता बहुत सौखी काल है, लो भी, आज वे थे फिर sin theta, sin theta किना होंदा आपने को लिए, p upon h, हाणा, p की अपनी बोलोंगे 5x, and h की अपनी 13x, सो अपने को लिए x ना x कट्टा आ गया, सो अंसर के नाया 5 by 13, ये ता मैंनों है लाग, आदा भी जे तुसी आव दिया पे पूरा question करों, ता अद्धी trigonometry ता होगी, लो भी, second अपने को लिए, base upon hypotenuse, क्योंकि cos होंदा अपने को लिए, base upon hypotenuse, base के ना देता होए रोजी, base हैगा सर 12, 12x upon 13x, x ना x कट्टा है गया, सो अंसर के ना आया 12 upon 13, लो जी, तीसरा, इना दुना दी डिवाइड ही हुंदी है, sin upon cos की इन्दा अपने को लिए 10, चाहिए ता उथो काटलो, चाहिए डिरेक्ट डिवाइड कार दियो, सो P upon B, सो बिटे P की नहीं है अपने को लिए, P है गिया 5x, अपने को लिए 10 दा पुठा हुंदा है, सो काट के नहीं हुगा, बेस अपने को लिए 12x upon 5x, एक्स ना एक्स कट्या गया, अंसर की आउगा 12 upon 5, उदा पुठा ही हुँए जो पर आया, नेक्स्ट अपने को लिए cost दा पुठा, secant, वैसे secant उने दे रख्या सी, कड़न दी लोडी नी, पर फिर भी शाड़ते नहीं हुँणा पा, किना हुगा, ए b upon h c, ए हुगा h upon b, h किना रजे, h हैगा 13x, b किना अपने को लिए, b हैगा 12x, x ना एक्स गया, सो अपने को लिए किया या अंसर, 13 upon 12, एही दित्ता सी होने, हाना, ए तो verify हो गया, भी करीता सही या ने आपा, last one रह गया, secant theta, ए पहले पाई दा उल्टा है जी, sin दा, so h upon p, सो अपने को लिए h किना है, h हैगा जी 13x, p किना है, पी हैगा जी 5x, x ना x गया, सो किना होगा, 13 upon 5, तुसी वैसे, इनना तिनना नू, उनना तिनना दे, ड्रेक्ट भी रैसे प्रोकल से लेक सागदे सी, अपाँ एक्स उक्स सारेंच करने, फिर लोड इनी सी कटने, ठीक है, तुसी अपना केड़े पार दांस रहा है, question 5 दा, so next अपने को लोई question number 6 गिवन है, ते इस question दे एक खासियत भी है, ते एक कमी भी है, पहला हमें कमी दास दा है, कमी ए अभी इस question दे विच आपनू, statement आज़ेडी हो, properly नहीं दसी गई, भी पूरी statement की है, मैं भी NCRT मंगू ही लिखी है, half statement, इथे नहीं ए नहीं दसी, आभी एहे दो ट्रेंगल्स दी गल कारे है, दोनों लग-लग ट्रेंगल्स दी, ठीक है, तो बच्चे उनना नहीं कहा, इफ एंगल A एंड एंगल B आर acute angles, acute angle है गिया, फिर ट्रेंगल करनें, एक एंगल ए देता हुआ एक एंगल B देता हुआ, जो एसनू आपको, अपको, A दा नाम दे देनए, ठीक है, लव बई, एट एसनू नाम दे देने है, अपको एंगल B दा, ठीक है, ओके हो गया जी, एंड बाकि जो मर्जी नाम देदे हूँ इसनों जो मैं आप पी क्यों कैसा दियां इसनों कुछ भी सीडी कैसा दियां ठीक है आप ने कुल 90 डिग्री है हुन दूसरी गल जेकर मैं क्वेस्चन दी करां ता एक क्वेस्चन ट्रेंगल्स नों सिमिलर करके फेर होगा तो अनू सिमिलर्टी दा यूज लेना ओना चाहिदा है जो आपा चैप्टर 6 ट्रेंगल्स वेच कीता सी तो बेटे क्योंगी प्रूब करना आपा एंगल ए इस इकल्स टू एंगल बी तो ओविसली दोना ट्रेंगला नू सिमिलर कार देंगे प्रूब हो जूगा लव भई सो गिवन की दिता होया गिवन दिता होया सर कहने दे कॉस ए इस इकल्स टू कॉस बी सब तो पहला में नू आयां दसो जी कॉस ए नू तुसी की लेक सादे हो दसोंगे इस ट्रेंगल दे वेच जाओ जिदे वेच ए शेड कीता सीगा ता अपन लें कोले ऑंडै प्रपेंडिकुलर आप बेश आईपोर्टनियूस घणा सो की हंदा है, बेस अपन हाइपोर्टनियूस अपना कॉस बेस किनने ए एक्व हाइपोर्टनियूस किनना रजे अपने कोले ए पी लेगता है ता बहुत एजली सेम होन कॉस बी नू, कॉस बी बिच जाने है आपा इदे विच भी सेम गल आपना प्रिपेंडिकुलर है आप बेस है आ हाई पाउट न्यूस है सो बिटे की लिखांगे बेस अपाउन हाई पाउट न्यूस मतलब बीडी अपाउन बीसी लो बई सो हुने एस क्वेश्चन दे विच मैं सर्फ एक ट्रिक लगाऊंगा उन्हों त्यार ना दिखने आपा ट्रैंगल बेच काफी बार लगाई सी सो बिटे जिड़ा आ बीडी है ते जिड़ा आ एपी है इनननों में इंटरचेंज था कारी सागधा बीडी नो नीचे लेओना एपी नो उपर ले जाना सो एही काम करना सर्फ सो बनूगा की एक यू अपाउन आ बीडी मीचे आ गया इस इकल्स टू एपी उपर चला गया इथे लिखता आपा बी सी एस डिस ते बिटे जे दोनों एक कोड़ा ता एस मों आपा किसे भी कॉंस्टेंट देखको ले लेने है जिवे मैं इथे एक्स किहा है और सुमें डिकित फिर मैं लिखिया है थे लास्त लूदे मतलों अपाउन बी सी इस ओकल्स टू एक्स हना शेटोऑ अफश आपने के एप om एक्यू दि बैली पेलिए भानगी अ की एक्स टाइम बीडी ही बनूगी लगर गी हिस पारके रख ले या इत्थो आपने कुले AP दी वैल्यू की बनूगी, अब BC निच्चे उदर मल्टिप्लाई हो जूगा, जिमें BD ये इदर होया सी, तो की बनूगी X टाइम BC, तुसी कहोंगे भी A की गार था, तो एस दा अपा यूज ला मांगे, ते आनल देखो, हुण मेरे कुले आवाल गया साइड दान दीते, आवाल क्या साइड दान दीता, गल हो चुकी है, एस साइड नो नहीं है, जिता किसे ने बलाया, प्रपेंडिकुलर्स नो, सो आपा इत्थे लेख देया, सब तो पहला PQ, सो बिटे मैं PQ नो की लेख सादा, ते आनल देखो, आपने कुले, पाइद दो अपा पहले बना ली सी, किनी है, एक्स टाइम बी सी, आपा इत्थे लेख देना है, X टाइम BC दा स्कोर, लो जी, AQ दी वेल्यो, AQ दी वेल्यो भी पहले है, मिन ली सी, X टाइम BD, सो मैं इथे लिख दिना है x time bd the square लो भी, सो p q अपने को लिए बन रहे है इथे मैं लिख दिना है x square bc square एंड ए अपने को लिए बन जूगा x square bd square ठीक है, सो बिटे तो अनू पता है वी दोना देविचो x square common है बार निकल जूगा, सो x square बार आके अपने को लिए बन गया single x क्योंकि root दे विचो भी बार निकले आया अंदर की बचया, अंदर बचया सर अपने को लिए bc square minus bd square ठीक है, सो एस नू मैं एक वरी इथे ही hold राख लिया ओके जी, क्यों hold रख्या है, क्योंकि आपा होन दूसरे परपेंडिकुलर ते भी काम करना है एससे देता नहीं सारा जोर लोना, दूसरा परपेंडिकुलर देखो बचे, दूसरा परपेंडिकुलर की है अपने को लिए cd, cd square कि देखलो होगा वो में hypotenuse square minus b square, hypotenuse कौन है दा, bc, bc square minus bd square सो बचे, cd the value अपने को लिए कि नहीं आगी, सो अपने को लिए आगी bc दावी square minus bd दावी square, देखो के ते गलां देखी है में यतनी लाग दिया पहला भी यही आईसी, होण भी यही आगी, ते आनल जैक करो सो मैं इत्थे लेख देने, अपा इना दोनानों डिवाइड कर देने इन्हों अपा 1 दा नाम देदेने हैं, इन्हों अपा 2 दा नाम देदेने हैं सो मैं इत्थे लेख दाँ, divide 1 by 2 सो बेटे इत्थे लेख देने हैं, divide 1 by 2 divide करना की फैदा होगा? अपने यहापी पता लाग जिए तोनू सो बेटे डिवाइड कीता, उपर आगया PQ, इधर आगया नीचे CD हाणा, इस इकल स्टू, उपर की पर आपने कोले X टाइंग, रूट दे बिच BC दा स्क्वेर, माइनस BD दा स्क्वेर, अपाउन अपाउन चीप है, उद्रो चेक के लिए हो की कोश्ची का, सेम ही है जो रूट दे बिच्चा है, BC दा स्क्वेर, माइनस BD दा स्क्वेर, तब बेटे देखो कौन कौन कट्टे जा रहे है, आज सेम चीज उपर पही है, सेम चीज अपने कोले नीचे भई है, कट्टी गई, सो अपने कोले PQ अपाउन CD दी वैल्यू की नहीं आई, यह बचाएक सर्फ X, हाना, हुन चेक करोते हैं आना, जदो तुसी यह एक्ठेल X लेट कीता सी, देखो बेटे एक कवरी, सो आपने कोले AQ अपाउन BD, AP अपाउन BC, ते PQ अपाउन CD तिना दी वैल्यू की है, X, ता जेकर मैं गालक करांद दुनों ट्रेंगल सी, ता पेटे एक्ठों अपना क्वेस्चन होन हो जाना है, सो मैं एक्ठी लेख दना, इन ट्रेंगल, AQ P, AQ P ट्रेंगल, and दूसरा ट्रेंगल केड़ है, B, D, C, ट्रेंगल B, D, C, सो पेटे सार अपने हां साइड है, पहली साइड के डी है, AQ अपान BD, AQ अपान BD, लेक्ती सर, AQ अपान BD, इस इकल स्टू, दूसरी साइड के डी C, A P अपान BC, एधी A P आगी, उधी B C आगी, A P अपान BC, and तीसरी साइड के डी आगी, हुने ज़ेड़ी प्रूब कीती है, P Q CD एदी PQ ओधी CD तो बिटे A की आगिया अपने कोले एक्वल आपप प्रूब किती है therefore triangle AQP आपने कोले similar हो गया triangle BDC दे रूल केड़ा लगया जी रूल लगया अपने कोले SSS रूल लोगी तो आपने कोले जे दोनों triangle similar ही होगे तो उना दे जड़े angles हो भी की होंगे equal so आपा end result लेख देने है therefore angle A is equals to angle B reason की लिखांगे बिल्कुल end ते ही so end ते लिखांगे जी अपने corresponding parts of corresponding parts of similar triangles जीनों आपा बोल्या सी भी CPST भी बोल दे हैं पर लिखना नी corresponding parts of किड़े triangles similar triangles so हो गया जी अपना प्रूव so बहुत easy जा question है but important बहुत जादी है मैं कवरी recap दिनने अपने कोले कॉसे दे कॉस भी इकल क्या सी दो मैं triangle बनाई है जीड़ा बच्चा एक triangle बनाऊगा उदा उत्थे गा तो उन दे चांस है लवी दो triangle बना ले लेकिती उन्हानों x-let कर लिया so दोना तो value बना ली उप्रोव aq दी value एथो ap दी value x दी फाउंच पहला मैं आप perpendicular दी value बना ली फिर ad बना ली फिर दोना नों divide करता ओ भी किन्यागी x ता दोनों triangle similar होगे sss नाड ता cpst नाड अपने की होगे angles equal